राधे राधे दोस्तों। दोस्तों आज मैं जाने वाला हूं अपनी फैमिली के साथ mathura वृंदावन के ट्रिप पे, और इस ट्रिप के अंदर काफ़ी सारे जो मंदिर हैं mathura के अंदर, वृंदावन के अंदर, उनको हम विजिट करने वाले हैं और उस पे ही मैं यहाँ पे व्लॉग क्रिएट करने वाला हूँ। एवरी डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस के लिए मैं डिफरेंट डिफरेंट व्लॉग यहाँ पे क्रिएट करने वाला हूँ कि कैसे आप वहाँ पे पहुँच सकते हैं और कैसे आपको विजिट करना है, सब कुछ जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। साथ ही दोस्तों अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। वीडियो अच्छे लगे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तो देखिए दोस्तों अभी हूँ मैं दिल्ली मेट्रो के अंदर और यहाँ से हम जाने वाले हैं नोएडा के लिए, और नोएडा से हमें बस मिलने वाली है। तो हम प्राइवेट बस का यूज करते हुए अपने इस ट्रिप को कंप्लीट करेंगे। तो जब ये टाइम हो चुका है हमारा, नाइट का टाइम हो चुका है, दस बज चुके हैं। दस बजे हमें यहाँ से बस मिलेगी और बस हमें सीधा यहाँ से वृंदावन के लिए लेके जाएगी। तो सबसे पहले हम जाने वाले हैं अपना यहाँ से shani mandir के लिए। तो यहाँ से जो Timing है लगभग हमारा तीन से चार घंटे का रास्ता है, तो हम लगभग तीन से साढ़े तीन बजे तक हम सुबह पहुँच जाएंगे shani mandir.
सुबह गाड़ी चार बजे kokilavan पहुंचेगी। कहाँ पहुंचेगी? kokilavan, सुबह चार बजे। तो चार बजे आपको करना है नहाना धोना, शनिदेव के दर्शन और परिक्रमा है एक किलोमीटर की वो। तो इतने काम में सात आठ तो बज जाएंगे आपको। परिक्रमा देने के बाद चाय नाश्ता वहीं पे होगा, इतने हलवाई आपको नाश्ता तैयार कर लेंगे। फिर चलेंगे सीधे नंदगांव। नंदगांव दर्शन करने हैं कल ही, और कल उसके बाद जाएंगे बरसाना राधा रानी के मंदिर। तो दोपहर का खाना, राधा रानी के दर्शन दोपहर का दो बजे तक बरसाना में रहेंगे। खा पी के जो हम चलेंगे गोवर्धन के लिए। गोवर्धन में रात को गाड़ी वहीं रुकेगी। परिक्रमा दो तरीके से देते हैं, एक तो रिक्शा में बैठ के और एक पैदल। जिसका मन करे पैदल दिया और जिसका मन करे रिक्शा में दिया। बोल सच्चे दरबार की।
दोस्तों देखिए टाइम हो चुका है, दो बज चुके हैं हमारे, और यहाँ पे बस अभी हमारी रुकी है, तो हम यहाँ पे फूड वगैरह चाय वगैरह पी सकते हैं आप। उसके बाद फिर हम आगे चलेंगे। तो जल्दी से हम यहाँ पे टी वगैरह पी लेते हैं, फिर आगे चलते हैं। तो देखिए दोस्तों हम आ चुके हैं वृंदावन, और यहाँ पे देखिए आपको प्रेम मंदिर दिखाई दे रहा है। यहाँ से हम क्रॉस कर रहे हैं प्रेम मंदिर के सामने से, और यहाँ से हम जाने वाले हैं kokilavan.
जहाँ पे हमें शनि मंदिर के यहाँ पे दर्शन करने हैं। तो टाइम हो चुका है, रात के ढाई बज चुके हैं। अब सीधा हम जाएंगे kokilavan के लिए, जो यहाँ से पैंतालीस किलोमीटर दूर है। तो जल्दी से पहुँच जाते हैं हम kokilavan. तो देखिए दोस्तों, हम आ चुके हैं kokilavan और देखिए शनिदेव जी की मूर्ति यहाँ पे हमारा जो मेन द्वार है वहीं पे लगी हुई है। यहाँ से हम अंदर जाएंगे। यहाँ से लगभग एक किलोमीटर दूर हमारा kokilavan के अंदर शनिदेव मंदिर है, जहाँ पे हम विजिट करेंगे। टाइम हो चुका है सुबह के साढ़े तीन बज चुके हैं और साढ़े तीन बजे ही देखिए हम आ चुके हैं kokilavan. अब चलिए जल्दी से चलते हैं हम मेन मंदिर की तरफ को और फिर वहाँ से हमें स्टार्ट करनी है परिक्रमा। तो सबसे पहले हमें करनी होती है परिक्रमा। तो यहाँ पे जो kokilavan की जो परिक्रमा है वो लगभग तीन किलोमीटर की हमारी परिक्रमा है। और परिक्रमा कंप्लीट करने के बाद हम कर सकते हैं मंदिर में जाके दर्शन। और मंदिर की Timing है सुबह के बारह बजे से रात के नौ बजे तक मंदिर ओपन रहता है। तो देखिए दोस्तों, हम आ चुके हैं मंदिर के पास। यहीं पे हमने जो गाड़ी है अपनी बस यहाँ पे पार्क कर दी है। तो यहाँ पे काफ़ी सारा स्पेस भी है, तो आप अपनी पर्सनल व्हीकल से आ रहे हैं तो उसको भी आप यहाँ पे पार्क कर सकते हैं। काफ़ी सारा स्पेस बाहर भी है, जो द्वार है हमारा उसके बाहर भी आपको स्पेस मिल जाएगा, तो आप यहाँ पे गाड़ी वगैरह पार्क कर सकते हैं। और देखिए दोस्तों, अभी सुबह का टाइम है तो यहाँ पे देखिए अभी कोई भी यहाँ पे हमें अवेलेबल नहीं है। दिन में तो यहाँ पे काफ़ी सारी भीड़ होती है और शनिदेव मंदिर है हमारा यहाँ पे, तो शनिवार को तो काफ़ी ज़्यादा आपको भीड़ देखने को मिलेगी। तो काफ़ी सारे मंदिर हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे आप विजिट कीजिएगा। अब हम यहाँ से सबसे पहले करने वाले हैं परिक्रमा, और परिक्रमा जो होने वाली है हमारी वो तीन किलोमीटर की परिक्रमा है टोटल हमारी। तो जो मंदिर का मेन द्वार है उसके बाहर एक छोटा सा मंदिर है, वहाँ से हमारी परिक्रमा स्टार्ट होती है। तो हमें सबसे पहले जो मंदिर का जो यहाँ पे यहाँ पे एरिया है उसके जो मेन गेट है उसके बाहर जाना होगा। तो अभी हम सभी जो बस में आए थे सभी परिक्रमा के लिए जा रहे हैं। और देखिए ये हमारा मेन गेट है। रात काफ़ी है, सुबह का चार बज चुके हैं। और देखिए यहाँ से दिल्ली की डिस्टेंस जो है हमारी एक सौ बारह किलोमीटर दिखा रही है। तो हम सभी यहाँ से जा रहे हैं परिक्रमा के लिए। तो यहाँ पे देखिए हमें बाहर जाना होता है, kokilavan जहाँ मंदिर है हमारा शनि मंदिर मेन, उसके बाहर जाना होता है। देखिए आपको राइट साइड में एक छोटा सा मंदिर दिखाई दे रहा है, यहाँ से होती है हमारी परिक्रमा स्टार्ट। और पूरा घूम के एरिया को कवर करने के बाद हमें यहीं पे आके हमारी परिक्रमा एंड होती है। तो यहाँ से हमें अपने राइट को जाना है। राइट को यहाँ देखिए हमारी परिक्रमा यहाँ से स्टार्ट होगी। तो यहाँ से हमारी पूरी तीन किलोमीटर की परिक्रमा यहाँ से स्टार्ट होगी। तो अंधेरा काफ़ी है यहाँ पे, सुबह के चार बज चुके हैं। चार बजे हमने यहाँ पे परिक्रमा स्टार्ट की है। परिक्रमा स्टार्ट करते देखिए हमें क्या देखने को मिला है यहाँ पे, कछुआ। तो यहाँ पे सबसे पहले हमें कछुए के दर्शन हुए हैं, क्योंकि यहाँ पे जो परिक्रमा के चारों तरफ जो एरिया है वो चारों तरफ में सिर्फ यहाँ पे हमारा पानी भरा हुआ है, यानी नाला टाइप का एक मान सकते हैं। तो यहाँ पे कछुए वगैरह आम है आपको देखने को मिलेंगे। देखिए अंधेरा काफ़ी है क्योंकि यहाँ पे कोई लाइट वगैरह का यहाँ पे बंदोबस्त नहीं किया हुआ है। लाइट है पर वो जल नहीं रही है, रात का टाइम है, यानी सुबह के चार बज चुके हैं हमारे यहाँ पे।
कोई कुछ बीच बीच में आपको बहुत जगह पे आपको मंदिर मिल जाएंगे या फिर आपको कुछ ना कुछ मिलता रहेगा। वैसे यहाँ पे चोरी चकारी का कोई ऐसा मैटर नहीं है कि आपको रात में प्रॉब्लम हो। आप रात में आके या सुबह में आके, दिन में रात में, जब आपकी मर्जी हो आप परिक्रमा कर सकते हैं। अगर आप अकेले हो तो अकेले परिक्रमा ना करें, फैमिली या ग्रुप के साथ है तो परिक्रमा कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हम फैमिली के साथ परिक्रमा कर रहे हैं। तो ये लगभग पूरी तीन किलोमीटर की परिक्रमा है हमारी, जिसको हम यहाँ पे कंप्लीट कर रहे हैं। तो यहाँ पे आप टॉर्च वगैरह का यूज़ जरूर कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे रात के टाइम में अंधेरा रहता है, लाइट यहाँ पे जली नहीं हुई है। और परिक्रमा जो कर रहे हैं आप बड़े ध्यान से करिएगा। बहुत से रूट ऐसे हैं जो आप परिक्रमा आधी कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो मैं वीडियो के अंदर दिखा रहा हूँ आपको, उसी बेस पे आपको परिक्रमा का रूट मिल जाएगा, या फिर किसी से पूछ सकते हैं कि परिक्रमा का मार्ग कौन सा है। कभी आप रॉन्ग टर्न ले लें और आप कहीं और पहुंच जाएं, परिक्रमा के मार्ग को आप कंप्लीट ही ना करें, तो आप परिक्रमा टाइम से कीजिए। साथ ही देखिए बीच बीच में आपको यहाँ पे पानी की व्यवस्था मिल जाएगी। ये कोई नहीं है कि गर्मी के समय में क्या होता है पानी की बहुत दिक्कत होती है, तो आपको बीच बीच में यहाँ पे कुएँ, टंकी वगैरह मिल जाएगी जहाँ पे आप पानी पी सकते हैं।
ये तो मंदिर में आ गया ना, तो यहाँ साइड को पड़ेगा मुझे लगता है।
या अगर फिर अपने साथ आप पानी लेके आए हैं तो काफ़ी अच्छी बात है, अदरवाइज़ आप परिक्रमा कंप्लीट कीजिएगा। तीन किलोमीटर की हमारी परिक्रमा है। और देखिए लगभग हमारा यहाँ पे पाँच बज चुके हैं सुबह के, और देखिए जो अंधेरा है वो कम होना स्टार्ट हो गया है और दिन निकलना यहाँ पे स्टार्ट हो गया है। तो जल्दी से हम अपनी यहाँ पे परिक्रमा को कंप्लीट कर लेते हैं, नहीं तो ये वीडियो बहुत लंबी बन जाएगी। तीन किलोमीटर डिस्टेंस काफ़ी होती है, तो जल्दी से मैं अपनी इस परिक्रमा को कंप्लीट कर लेता हूँ। तो देखिए दोस्तों हमारी परिक्रमा लगभग यहाँ पे कंप्लीट हो गई है। और देखिए सामने हमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है बंदर बैठा हुआ। तो यहाँ पे देखिए मंकी वगैरह काफ़ी आपको मिल जाएंगे, तो आप अपने चश्मे या फिर फ़ोन वगैरह अपने बैग वगैरह को संभाल के रखिए, कभी आपके वो ले जाएँ। तो ये देखिए जहाँ से हमने अपनी परिक्रमा स्टार्ट की थी वहीं पे हमने अपनी परिक्रमा यहाँ पे एंड की है। देखिए मंदिर आपको दिखाई दे रहा है, यानी आपको गोल घूम के आना वापस यहीं पे है। और यहाँ से अब हम जाने वाले हैं अपने मंदिर की तरफ को, जो कि हमारा रहेगा मेन मंदिर kokilavan का, जहाँ पे हमें shani mandir के यहाँ पे जाके शनिदेव जी के दर्शन करने हैं। मंदिर की Timing जो है वो सुबह बारह बजे से हमारा मंदिर ओपन रहता है और रात के नौ बजे तक हमारा मंदिर यहाँ पे बंद होता है। तो जल्दी से हम पहुँच जाते हैं मंदिर की तरफ को। तो देखिए कुछ पर्सन आपको दिखाई दे रहे हैं मंदिर के जो गेट के पास से आ रहे हैं, यानी उन्होंने टर्न किया था, अपना रॉन्ग टर्न ले लिया था, उस वजह से ये देखिए काफ़ी जल्दी आ गए और पहले आ गए और पहले से जो यहाँ पे जल्दी पहुँच गए मंदिर के यहाँ पे परिक्रमा कर दी। लेकिन जो उनकी परिक्रमा है वो एक्चुअली पूरी नहीं हुई है। जो मेन परिक्रमा होती है जहाँ से आपने स्टार्ट किया है वहीं पे आपने एंड किया है, वो आपकी टोटल परिक्रमा होती है kokilavan मंदिर के अंदर। तो हम सभी यहाँ से जा रहे हैं मंदिर की तरफ को, और मंदिर के पास आ जाने के बाद अब हम यहाँ पे स्नान वगैरह करेंगे और उसके बाद मंदिर के दर्शन करने जाएंगे। तो देखिए दोस्तों स्नान के लिए आपको यहाँ पे सुलभ शौचालय मिल जाएंगे जहाँ पर जाकर आप स्नान वगैरह कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए टंकी वगैरह भी मिल जाएगी, जेंट्स के लिए तो टंकी में ही जेंट्स स्नान कर सकते हैं। साथ ही देखिए दोस्तों पहले क्या था, यहाँ पे कुंड है यहाँ पे, जिसके अंदर यहाँ पे आप स्नान करते थे, लेकिन जो कुंड है वो बहुत बुरी तरीके से बेकार हो चुके हैं, यानी उसमें इतनी गंदगी कर दी है लोगों ने आके, अपने कपड़े अपनी जो भी गंदगी है सब वहीं फेंक के जाते थे। तो अब जो कुंड है हमारे वो यहाँ पे स्नान के लायक नहीं है। तो आप सुलभ शौचालय का इस्तेमाल ही कीजिए, अदरवाइज़ आपको बहुत से बैक्टीरिया या फिर गंदगी वगैरह लग के कोई बहुत भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो स्नान के लिए आप सुलभ शौचालय का इस्तेमाल कीजिएगा। तो देखिए यहाँ पे मैंने स्नान कर लिया है अपना। अब मैं यहाँ से जाने वाला हूँ मंदिर की तरफ को और वहाँ पे मैं दर्शन करूँगा शनिदेव महाराज के। और देखिए अभी हमारा मेन द्वार है, यहाँ पे दो द्वार देखने को मिलेंगे। जब ज़्यादा भीड़ होती है तो हमें एंट्री पहले द्वार से मिलती है। तो यहाँ पे राइट साइड में एक द्वार है जहाँ से आप एंट्री ले सकते हैं। तो हम मेन द्वार से एंट्री लेंगे और साथ ही जो द्वार के पास ही आपको प्रसाद वगैरह मिल जाएगा। अगर आप भंडारा करना चाहते हैं तो यहाँ पे देखिए आपको वीडियो के अंदर दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आप भंडारा घर कर सकते हैं, उसके लिए भी आपको सामग्री यहाँ से मिल जाएगी। तो यहाँ पे हम जल्दी से प्रसाद ले लेते हैं और फिर यहाँ से मंदिर के लिए अंदर एंट्री कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों हम आ चुके हैं मंदिर के अंदर। तो हमने मेन जो मंदिर का द्वार है वहीं से एंट्री ली है। तो मेन मंदिर के अंदर एंट्री आपको यहीं से ही मिलती है। तो यहाँ से आप मंदिर के अंदर प्रवेश कीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए रेलिंग वगैरह आपको मिल जाएगी। तो अगर ज़्यादा भीड़ होती है तो इन्हीं रेलिंग के थ्रू आपका मंदिर के अंदर एंट्री की जाती है। तो अभी देखिए सुबह का टाइम है और आज भीड़ काफ़ी कम है। सुबह के छः चालीस का टाइम हो चुका है और अब हम मंदिर के अंदर यहाँ पे प्रवेश कर रहे हैं। तो अब मैं यहाँ से नेक्स्ट वीडियो नहीं बनाऊंगा, यहाँ से हम दर्शन करके उसके बाद हम अपना वीडियो बनाने वाले हैं। तो देखिए हम मंदिर के पास आ चुके हैं, इसके बाद मैं वीडियो नहीं बनाने वाला हूँ। तो जय हो शनिदेव महाराज की। तो देखिए दोस्तों हमने यहाँ पे शनिदेव महाराज जी के दर्शन कर लिए हैं। अब हम देखिए यहाँ से बाहर आ चुके हैं और यहाँ पे देखिए आपका जो मेन मंदिर है हम उसको विजिट करने के बाद दूसरी साइड आए हैं, यानी वहीं पे आपको रास्ता मिल जाएगा एग्जिट का, तो वहाँ से आप दूसरी साइड आ जाइएगा। यहाँ पे देखिए आपको मंदिर मिल जाएंगे, जहाँ पे देखिए आपको सबसे पहले जो मेन पहले मंदिर था हमारा शनिदेव मंदिर वो यहीं पे था, उसके बाद हमारा नया मंदिर वहाँ पे बनाया गया है। तो यहाँ पे देखिए आपको मंदिर के पास ही आपको राधा रानी जी के, पार्वती जी के, गणेश जी के आपको यहाँ पे दर्शन करने को मिलेंगे। उनके आप दर्शन कीजिएगा। दर्शन करने के बाद आपको मंदिर के बाहर आ जाना है, यानी एग्जिट गेट से आपको बाहर आना है, यानी कि जहाँ से आपने प्रवेश किया है वहाँ से आपको बाहर नहीं आना है, जो एग्जिट गेट है हमारा वहाँ से हमें बाहर आना है। तो हम देखिए बाहर आ चुके हैं, हमने मंदिर के दर्शन कर लिए हैं। आपको भी इसी तरीके से दर्शन करने को मिलेंगे। अगर भीड़ ज़्यादा है तो थोड़ा प्रॉब्लम हो सकती है, वहाँ पे आप गेट वन या गेट दो मेन द्वार है वहाँ से एंट्री मिलेगी आपको, अदरवाइज आप द्वार दो से भी आप यहाँ पे एंट्री कर सकते हैं अगर भीड़ कम है। तो हम सभी ने यहाँ पे शनिदेव महाराज जी के दर्शन कर लिए हैं kokilavan के अंदर। अब हम यहाँ पे जो बाकी मंदिर है उनके भी यहाँ पे दर्शन कर लेते हैं। छोटे छोटे काफ़ी सारे मंदिर हैं आपको देखने को मिलेंगे kokilavan के अंदर, उनको भी यहाँ पे हम विजिट कर लेते हैं। तो देखिए टाइम हो चुका है हमारा, सात बज चुके हैं और मंदिर के अंदर जो आरती की Timing है वो सुबह में साढ़े नौ बजे है और शाम में साढ़े आठ बजे है। और देखिए यहाँ पे देखिए मेला भी लगता है। तो अब हम यहाँ पे आगे चलते हैं। तो देखिए ये वो कुंड है, जब परिक्रमा करके आप आते हैं मंदिर की तरफ को तो आपको यहाँ पे आके स्नान करना होता है। लेकिन मैं आपको कुंड दिखा देता हूँ कुंड की हालत क्या है। और यहाँ पे देखिए अब आप स्नान तो किया, अब यहाँ पे आप कुछ भी नहीं कर सकते, इतना बुरा तरीके से देखिए ख़राब कर दिया है पब्लिक ने यहाँ पे।
यहाँ पे देखिए गंदगी इतनी सारी है, तो कुंड के अंदर तो स्नान करना छोड़ दीजिए आप, यहाँ पे आप खड़े भी नहीं हो सकते, इतनी पूरी बदबू यहाँ पे अब आती है। तो आप जब परिक्रमा करके आएँ तो आप सुलभ शौचालय का यूज कर सकते हैं। काफ़ी सारे सुलभ शौचालय आपको यहाँ पे मिल जाएंगे जहाँ पे आप स्नान वगैरह करके मंदिर के दर्शन कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, हम यहाँ पे विजिट कर रहे हैं बाकी जो मंदिर है यहाँ पे काफ़ी छोटे छोटे मंदिर हैं जिन पे देखिए कोई यहाँ पे पूजा वगैरह नहीं होती है, सिर्फ यहाँ पे मंदिर बनाए गए हैं, तो आप उनको भी विजिट कर सकते हैं kokilavan मंदिर के अंदर। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, हमारा आज का व्लॉग ये कंप्लीट हो जाता है एपिसोड वन, जो कि हमारा kokilavan शनिदेव मंदिर के दर्शन थे। अब हम यहाँ से जाने वाले हैं अपने नंदगांव की तरफ को। तो अभी सब यहाँ पे हम सुबह के टाइम पे नाश्ता वगैरह करेंगे। जो हम बस में आए हैं उन्हीं उसी बस के अंदर हमारा खाना वगैरह रहने का सब कुछ इंतजाम उसी के अंदर है। और जो चार्जेस हमारे से लिए गए हैं बस के, वो बारह सौ रुपये चार्जेस लिए गए हैं, जो पूरा mathura वृंदावन के जो हमने हमारा टूर है पूरा वो ट्रिप को कराएंगे। उसी में हमारा खाना होगा, उसी में हमारा रहना होगा, सब कुछ उनका ही रहेगा। चार्जेस बारह सौ रुपये हमें पे करनी है। तो यहाँ पे हमारा व्लॉग वन यानी एपिसोड वन हमारा कंप्लीट हो जाता है, जो कि kokilavan शनिदेव मंदिर के दर्शन हमने यहाँ पे किए हैं। अब हम यहाँ से नाश्ता करने के बाद नौ बजे के आसपास हम निकल जाएंगे नंदगांव की तरफ को। अब दोस्तों हम मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, जो कि रहेगा नंदगांव के लिए हमारा जो व्लॉग बनेगा, उसमें हम आपको नंदगांव को आपको कैसे विजिट करना है, कैसे आपको वहाँ पे जाना है, सब कुछ जानकारी हम उस वीडियो में देने वाले हैं। तो जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you.